हे दोस्तों, welcome to stock market aholic. मैं आज के इस वीडियो में एक बहुत पॉपुलर सेक्टर के बारे में बात करूंगा। ये सेक्टर है रेलवे सेक्टर। रिसेंट टाइम्स में रेलवे सेक्टर एक अच्छा खासा रिटर्न बना के दिया है। प्राइम मिनिस्टर मोदी ने रिसेंटली कुछ रेलवे प्रोजेक्ट्स का अनाउंसमेंट किया है। Indian railways gets 2000 infra projects, जिसका टोटल अमाउंट 41,000 करोड़ का होने वाला है। साथ में उन्होंने ये भी कहा है कि इस प्रोजेक्ट्स में आम आदमी का ईज ऑफ लिविंग पहले से और भी बेहतर होगा। इस प्रोजेक्ट के अंडर एक ये अमृत भारत स्टेशन स्कीम है, जहां स्टेशंस को डेवलप किया जाएगा, मतलब मॉडर्नाइजेशन किया जाएगा, जिसका एस्टिमेटेड अमाउंट 25,000 करोड़ का रहने वाला है। स्पेसिफिकली देखोगे तो 554 स्टेशंस को रीडेवलप्ड मॉडर्नाइज किया जाएगा। ये projects 27 states and union territories को कवर करेगा, जिसका रीडेवलपमेंट कॉस्ट 19,000 करोड़ का होगा। प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस के द्वारा बताया जा रहा है कि ये जो स्टेशंस होगा ये सिटी सेंटर्स के तरह सर्व करेगा। साथ में इंटरमोडल कनेक्टिविटी को इम्प्रूव किया जाएगा। किड्स के लिए प्ले गार्डन्स होगा, खाने के लिए फूड कोर्ट्स होगा। ये स्टेशंस एनवायरनमेंट फ्रेंडली होगा और दिव्यांग लोगों के लिए फुल्ली एक्सेसिबल होगा। आप सब ने एक चीज़ नोटिस किए होंगे कि जिस जगह का स्टेशन होता है वहाँ का local culture, heritage and architecture को ब्यूटीफुली रिप्रेजेंट किया जाता है। तो वो सब भी इस प्रोजेक्ट्स के अंडर है। इस स्कीम प्रोजेक्ट के अंडर और भी बहुत कुछ है। मैं अगर सारा चीज़ कवर करने जाऊँ तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। मैं ऊपर ऊपर से थोड़ा बता देता हूँ। हाई लेवल प्लेटफॉर्म देखने को मिलेगा, सफिशिएंट टॉयलेट्स रहेगा, escalators, waiting hall, wifi connectivity, foot over bridges, two four wheelers के लिए parking areas, horticulture initiatives, passengers के लिए इंफॉर्मेशन सिस्टम्स, सिटिंग अरेंजमेंट्स और CCTV surveillance and so on. Amrit Bharat scheme के अंडर कितना रेलवे स्टेशन को रिडेवलप्ड किया जाएगा? So here are the list. Andhra Pradesh में 72, अरुणाचल प्रदेश में 1, आसाम में 49, बिहार में 80, छत्तीसगढ़ में 32, दिल्ली में 13, गोवा में 2, गुजरात में 87, हरियाणा में 29, हिमाचल प्रदेश में 3, झारखंड में 57, कर्नाटका में 55, केरला में 34, मध्य प्रदेश में 80, महाराष्ट्र में 123, मणिपुर में 1, मेघालय में 1, मिजोरम में 1, नागालैंड में 1, उड़ीसा में 57, पंजाब में 30, राजस्थान में 82, सिक्किम में 1, तमिलनाडु में 73, तेलंगाना में 39, त्रिपुरा में 4, चंडीगढ़ में 1, जम्मू एंड कश्मीर में 4, पुदुचेरी में 3, यूपी में 149, उत्तराखंड में 12, वेस्ट बंगाल में 94। आप कौन सा स्टेट और कौन सा सिटी से ये वीडियो देख रहे हो और आपका नियर बाय स्टेशंस का नाम इस लिस्ट में है कि नहीं, वो आप comment करके बता सकते हो। तो आप इस प्रोजेक्ट्स के लिए कुछ Stocks को अपने वॉच लिस्ट में रख सकते हो।
But one thing keep in mind कि ये साल इलेक्शन का साल है, कौन सा सरकार चुन के आएगा, इलेक्शन का क्या रिजल्ट होगा, उसका इम्पैक्ट इन सब Stocks के ऊपर देखने को मिलेगा। तो first stock Ircon International Limited को अपने फोकस में रख सकते हो, जो पाँच साल में 447 परसेंट का रिटर्न डिलीवर किया है। इस कंपनी का मार्केट कैप 21,020 करोड़ का है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 15.7 परसेंट है। रिटर्न ऑन इक्विटी 15.4 परसेंट है। कंपनी का नेट प्रॉफिट लगातार ग्रो होते हुए दिखाई देगा। इरकॉन इंटरनेशनल का बैलेंस शीट देखोगे तो reserves and surplus around 5000 crore का है। Long term and short term borrowing दोनों जीरो है। कंपनी डेट फ्री है। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखोगे तो प्रोमोटर्स के पास 65.17 परसेंट है, एफ के पास 4.11 परसेंट है, डी के पास 0.93 परसेंट है, पब्लिक के पास 29.51 परसेंट है। डिसेंट शेयर होल्डिंग है। Next stock Rail Vikas Nigam Limited RVNL। इस स्टॉक का पाँच साल का रिटर्न देखोगे तो 1217 परसेंट का Multibagger रिटर्न डिलीवर किया है। 2020 में कोविड के टाइम इस स्टॉक को जिसने खरीदा था उन लोग अच्छा खासा प्रॉफिट में है। इस कंपनी का मार्केट कैप 54,000 करोड़ का है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 17.8 परसेंट है। रिटर्न ऑन इक्विटी 20.8 परसेंट है। कंपनी का नेट प्रॉफिट देखोगे तो क्वार्टरली अच्छा खासा प्रॉफिट बना के दिया है। बैलेंस शीट में रिजर्व्स एंड सरप्लस देखोगे तो 4,394 करोड़ का है। लॉन्ग टर्म बोरोइंग 6,030 करोड़ का है और शॉर्ट टर्म बोरोइंग 377 करोड़ का है। कंपनी का लॉन्ग टर्म बोरोइंग थोड़ा ज़्यादा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखोगे तो प्रोमोटर्स के पास 72.84 परसेंट है, एफ के पास 2.59 परसेंट है, डी के पास 6.08 परसेंट है और पब्लिक के पास 18.50 परसेंट है। Next stock IRFC Indian Railway Finance Corporation. ये स्टॉक पाँच साल में अराउंड 500 परसेंट का रिटर्न डिलीवर किया है। ये एक लार्ज कैप टाइप का कंपनी है। मार्केट कैप one lakh ninety two thousand six hundred thirty crore का है। Return on capital employed 5.32 percent है। रिटर्न ऑन इक्विटी 14.7 परसेंट है। कंपनी का नेट प्रॉफिट देखोगे तो कंपनी प्रॉफिटेबल है। हर एक क्वार्टर अच्छा प्रॉफिट दिखाया है। बैलेंस शीट में रिजर्व्स एंड सरप्लस 32,401 करोड़ का है। लॉन्ग टर्म बोरोइंग ज़्यादा है two lakh sixteen thousand ninety four crore. लेकिन आईआरएफसी अल्टीमेटली एक पीएसयू है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ही इसका गारंटर है। शॉर्ट टर्म बोरोइंग two lakh two thousand eight hundred thirty five crore का है। इस कंपनी का बोरोइंग आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा क्योंकि यह मार्केट से पैसा रेज करके रेलवेज को फाइनेंस करता है। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखोगे तो प्रोमोटर्स के पास 86.36 परसेंट है। इसीलिए इस स्टॉक में कभी भी ओएफएस आ सकता है, इसी का ही डर रहता है सबको। एफ के पास 1.15 परसेंट है, डी के पास भी 1.15 परसेंट है और पब्लिक के पास 11.34 परसेंट है। Next stock IRCTC इस कंपनी को सबसे लास्ट में फ़ायदा मिलता है। जब पटरी पर रेल दौड़ता है तब इसको फ़ायदा होता है। ये स्टॉक पाँच साल में 492% का रिटर्न डिलीवर किया है। साथ में स्टॉक स्प्लिट भी हुआ था। इस कंपनी का मार्केट कैप 74,000 करोड़ के आसपास है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 59.2% है। रिटर्न ऑन इक्विटी 45.4% है। नेट प्रॉफिट देखोगे तो कंपनी प्रॉफिटेबल है, लगातार अच्छे प्रॉफिट ग्रोथ पोस्ट किया है। आईआरसीटीसी का बैलेंस शीट देखोगे तो रिजर्व्स एंड सरप्लस 2318 करोड़ का है। लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म बोरोइंग दोनों जीरो है। प्योर डेट फ्री कंपनी है। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखोगे तो प्रोमोटर्स के पास 62.40% है, एफआईएस के पास 7.34% है, डीआईएस के पास 11.98% है और पब्लिक के पास 18.28% है। तो ओवरऑल रेलवे सेक्टर ट्रेंडिंग में है और रहेगा। ये एक ऐसा सेक्टर है जिसको पास्ट में भी ऑर्डर मिला है, प्रेजेंट में भी ऑर्डर मिल रहा है और फ्यूचर में भी ऑर्डर मिलेगा। रोड एंड रेल इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे इंडिया का जीडीपी में 9% कंट्रीब्यूट करता है। तो इस Stocks का सिग्निफिकेंस, इस कंपनी का सिग्निफिकेंस आप समझ सकते हो। और आप मेरा बताया हुआ Stocks को छोड़ के और कौन-कौन सा railway stocks को अपने वॉच लिस्ट में ऐड करना चाहोगे वो आप comment सेक्शन में बता सकते हो। And that's all for now. और इस वीडियो को आप चाहो तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर कर सकते हो। अगर इस वीडियो से कुछ सीखने मिला है तो चैनल को सब्सक्राइब करना और साथ में एक लाइक ज़रूर करना, ताकि मैं आपके लिए ऐसे वैल्यूएबल वीडियोस लाता रहूँ। Thank you.